नमस्कार किसान भाइयों, अभी हम मौजूद हैं गांव फरियानी, जो कि पूर्णिया ईस्ट में है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि श्रीकर ग्यारह अठासी का प्लॉट लगा हुआ है। प्लॉट लगभग दाने ठोस हो गए हैं। तो हमारे साथ किसान भी अभी मौजूद हैं, तो आइए मिलते हैं और जानते हैं उनसे उनका परिचय। नमस्कार सर,
नमस्कार।
अपना ज़रा परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम बलराम मेहता, ग्राम फरियानी, पोस्ट हरदा, जिला-पूर्णिया।
जी सर। जी। जी।
और ये श्रीकर कंपनी हम मार्केट से मार्केट से में भी मिल रहा था, लेकिन हमको कंपनी वाले दिया था।
जी सर।
चार किलो पैक बीज, वो बीज यहाँ पर लगाए थे।
जी सर जी सर।
जनरेशन तो सही है सही है, लेकिन दाना इसका बड़ा बड़ा थोड़ा है।
जर्मिनेशन सही है। तो सबसे पहले हम लोग को ये बताइए कि इसको आपने किस तारीख में लगाया था?
छः नवंबर को।
छः नवंबर को लगाया।
हाँ।
मतलब अभी तक के ये कितने दिन का फसल हो गया?
ये हो गया चार महीना, ये नवंबर, दिसंबर,
जनवरी, फरवरी, मार्च,
जनवरी, फरवरी, मार्च, पाँच महीने का हो गया।
पाँच महीने का हो गया। अभी फसल किस अवस्था में है सर?
अभी फ़सल और एक पट पटवन करेंगे, बस पक जाएगा ये।
मतलब अभी तक आपने इसमें कितना पानी दिया है?
इसमें तीन तीन पानी दे चुके हैं।
और इसमें आपका दो पानी लगेगा?
दो पानी, एक मिट्टी का खेत है ना, एक पानी भी हो जाएगा, दो पानी भी लग सकता है। पछिया हवा चलेगा तो दो पानी भी लग जाएगा, नहीं तो एक पानी में ही काम हो जाएगा।
मतलब मक्का को औसत पाँच पानी ही चाहिए।
हाँ, पाँच पानी चाहिए।
पाँच पानी चाहिए। पाँच पानी से क्या होता है कि जो शक सुबह रहता है वो मिट जाता है कि हमने ये नहीं किया, वो नहीं किया।
नहीं, ज़रूरी पड़ने पर पाँच पानी भी देंगे, नहीं ज़रूरी रहा तो तीन चार पानी में भी हो सकता है। मिट्टी का खेत है ना, इसमें पानी कम लगता है।
जी सर।
ज़्यादा पानी देने पर फ़सल सूख सूख जाएगा।
अच्छा।
इसी खातिर हम कम पानी देते हैं, पतला पानी देते हैं, जो कि फ़सल भी बढ़िया रहे, उपज भी बढ़िया रहे।
हाँ।
हर पेड़ में मेहनत करना पड़ता है, उसको यदि सही तरीके से नहीं उपजाएँगे तो उपज नहीं मिलेगा हमको।
तो इसका जर्मिनेशन कैसा आया था सर?
जनरेशन तो सोलह आना आया।
सोलह आना आया।
हाँ, सोलह आना आया।
मतलब जर्मिनेशन से आप संतुष्ट से शुरू में, क्योंकि आप पहली ही बार लगाए होंगे।
हाँ, संतुष्ट हैं। हाँ, पहली बार लगाए हैं। पहले तो हम डर रहे थे, लेकिन जब इसमें बाली आ गया तब जाके हम खुश हुए।
अच्छा। तो
पहले लगा पहले लगाते थे अठारह अठारह, ग्यारह अठारह, अठारह अठारह।
अठारह अठारह।
हाँ, वो हमको बढ़िया पैदावार दिया। तो कंपनी वाले ये दिया तो हम इसको आठ पैकेट और ख़रीद के लगाए।
हम्म।
एक पैकेट के चार किलो ये बीज दिया, लेकिन और अलग से हम आठ पैकेट ख़रीद के लगाए।
अच्छा, आठ पैकेट अलग से खरीद के लगाए।
हाँ।
तो अभी फसल जिस अवस्था में है, अभी तो इसमें कुछ टाइम है, कितना दिन टाइम होगा?
हाँ। अभी एक डेढ़ महीना टाइम लगेगा।
मतलब डेढ़ महीना टाइम लगेगा, दो पानी ले ले।
हाँ, दो पानी ले लेगा इसमें हमको। हाँ, ले लेगा।
तो अभी जिस अवस्था में है, आपको देखने से कैसा महसूस हो रहा है? आपने इतना लगाया है ग्यारह अठासी,
पहले तो दुखी थे, लेकिन बाली आने पर खुश हो गए हम।
बाली आने पे खुश हो गए हैं।
हाँ, पहले हम सोचते थे क्या होगा, नहीं होगा, कैसा होगा।
भुट्टे भी तो दिख रहे हैं जो, एक भुट्टा आपने छील के दिखाया है, तो भुट्टा तो दाना भरा हुआ है मुंह तक,
हाँ हाँ। हाँ। हाँ, मुंह तक भरा हुआ है।
मुंह तक भरा हुआ है।
हाँ।
पूरा खेत ऐसे है आपका?
हाँ, पूरा खेत है।
मतलब जितना लगाए हैं मक्का
हाँ, सब जगह इससे भी सुपर है और जगह।
इससे भी सुपर है।
हाँ, वहाँ पर आप जा नहीं पाइएगा, इसीलिए हम नहीं ले गए।
अच्छा, मतलब वो खेत दूर है।
हाँ, वो खेत दूर।
अच्छा, फिर कभी देख लेंगे उसको, फिर कभी।
हाँ, अच्छा देख लीजिएगा, कटने के टाइम में भी ला के आपको दिखा देंगे वो फसल देखिए कैसे।
हाँ, अभी तो हम लोग आए हैं इस प्लॉट को ऐसे देखने के लिए, विजिट में क्या पोजीशन है, बाद में इसका नाप तोल करके हम लोग देख लेंगे।
हम्म। हाँ। अच्छा अच्छा ना, वो उस टाइम आप खबर करेंगे, आप आइएगा, अपना वजन करके दिखा देंगे कि क्या है, हम भी संतुष्ट हो जाएंगे, दूसरे किसान को भी बताएंगे कि हाँ कैसा है।
अच्छा, तो इसमें खाद कौन कौन सा दिए थे?
डीएपी, पोटास, यूरिया नीचे दिए, ऊपर से हम कुछ नहीं दिए इसमें।
जी।
और अब यूरिया भी नहीं दे पाए क्योंकि और खेती करने का समय आया ना, घर में शादी हो गया, इसीलिए यूरिया नहीं दे पाए। यूरिया देते तो और पैदावार होता।
और रोग का इसमें अटैक कैसा है?
रोग तो वही जो सबके मकई में लगता है, वही हमारा मकई में भी लगा। जो रोग सबको लगा हमको भी लगा, लेकिन दो स्प्रे में फाइनल हो गया।
अच्छा, दो स्प्रे में कंट्रोल हो गया।
हाँ, कंट्रोल हो गया।
चलिए, अभी तो फसल देख रहे हैं हम लोग, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म। हाँ।
तो ये वीडियो जो चलता है, ये तो पूरे मकई बेल्ट में चलता है, जहाँ पे मक्का लगता है।
हम्म। हाँ।
तो आप हमारे जितने किसान देख रहे हैं इस वीडियो को, तो उन किसानों के लिए श्रीकर ग्यारह अठासी के बारे में क्या संदेश देना चाहते हैं?
हम्म। हम्म। जैसे आप ग्यारह अठारह अठारह पैदावार किए, वैसे ये भी मकई है, ये भी बेस्ट मकई है।
जी, बेस्ट मकई है,
हाँ, भुट्टा देख के ही पता लग गया कि हाँ मकई ठीक है।
मकई ठीक है।
हाँ, पहले तैंतीस पचपन वाले कह रहा था कि हम आ गए हैं, लेकिन हम उपजाए हैं तो ग्यारह अठारह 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 उससे भी ज़्यादा गया। और अभी ये लगाए नया बीज।
चलिए, अभी तक अभी तक जिस स्टेज में फसल है उससे आप लगभग संतुष्ट दिख रहे हैं।
हाँ, संतुष्ट है। अब काटने के बाद वजन क्या देता है, दाना तो अभी पूरा पुष्ट है, मुंह तक है, लेकिन कटने के बाद मनी क्या देगा वो भी पता करेंगे तब ना।
संतुष्ट हैं जी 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 सर। तो हम लोग फिर आपसे मिलेंगे हार्वेस्टिंग के टाइम में, नाप तोल करके इसको देख लेंगे क्या यील्ड आता है।
अच्छा। हाँ हाँ।
ठीक है, आपने अपना बहुत बेशकीमती समय हमको दिया, तो इसके लिए कंपनी की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद है और नमस्कार।
नमस्कार। हम तो कंपनी को शुक्र गुजार मानते हैं जो कि वो हमको बीज देता है सही, इसीलिए हम वो कंपनी का बीज लेके सब खेत में लगाए हैं, चार एकड़ में लगाए।
मतलब कंपनी का सर्विस आपको सही पे मिलता रहता है टाइम टाइम पे।
हाँ सही सर्विस मिल रहा है, टाइम टाइम पे मिलता है।
स्टाफ आता रहता है।
हाँ स्टाफ आते रहता है।
चलिए बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा लगा। ठीक है।